बुर्हानपुर जिले के बोरगाव खुर्द में इस्थेते के ऐसा माता का दर्बार जो किसी अस्पताल से कम नहीं ये वैसे तो हर सिध्धी माता है लेकिन इसे खुझली वाला माता के नाम से भी जानते हैं आपको बता दे कि यहां जो भी दुख्यारा खुझली फोडे आत्म चैतने स्वामी का कहना है कि यहां जो भी बिमारी लेकर आता है निरोगी हो कर जाता है वहीं संबंद में शंकर चैतने स्वामी से चर्चा की तो उन्होंने कहा कि यह स्वैम भू प्राचीन विग्रय है और यहां चैत्र और शाव्धिय नवरात्म में भक्तों का तात लग जाता है वही अश्वध्धा भक्ति से पूजा करने पर जिसे भी कोई बिमारी फोड़ा फुंसी या कोई भी खुजली हो तो वो खुजली से मुक्त हो जाता है कि देखिए में पाच्छे मैंने से मेरे को स्वामी जी कहते हैं जाओ भाई पुजा किया करो तो रोज आता हूं दूप आगरवती सुबस्याम पुजा करता हूं मंगलवार के दिन बहुत लोग आते दू दूर से जलगाओ भुसावली इंदोर नेपानगर भोपाल पुजार दो पाच्छ मंगलवार करो नमक का पुड़ा पाच उतार पाच बार उतार के निचे रख दू नारियल साबित नारियल देवी के सामने रखो दूबती लगाओ परसाद बगरे चड़ाओ पाच्छ मंगलवार करने मातर अशे तुमारी कायसे भी खुजली वो पाच मंगलवार आते हैं और इसनान करके और बस त्रत्याग करके और जो आ करके और इहां संकल्प करके पूजन करते हैं उनकी खुजली समाथ हो जाती है तो इसलिए वो लो भाग हर सिद्धी और सिद्धी दात्री तो भूल गए जैसे वो अपने हैंडल बाबाबा करके पुल गए ऐसे वो हैंडल बाबा बन गए ऐसे यह खुजली माता बन गए है तो यह बहुत प्राचीन मूर्ती है तो इस स्वेंबु है यहां पर जो है यह याने कोई बताई नहीं रहा के कब की है इस इस थान बिलको यह था जुरावस्था में प्राप्त हो गया था कोई भी देने वाला था लोग्भा गोने से गोती गाठा बाहर भीडिया वो एक बार पुलिस वाले सब एक खटे हुए प्रवनों ने सब को सम्या बुजा करके बाहर किया और गोती गाता सबंदर करके ताला लागा करके भाद एक बुद्धा आ गया जलगा तो विचारा वह ब